Hello friends, welcome to study tricks. इस लेक्चर सीरीज में हम डिस्कस कर रहे हैं RAILWAY NTPC और ग्रुप डी के लिए जनरल साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जिसमें हम यूथ कंपटीशन टाइम्स की बुक को सॉल्व कर रहे हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे Physics का प्रैक्टिस सेट नंबर 10, जिसमें हम संवेग, वेग, विस्थापन के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, द्रव्यमान और वेग के गुणनफल को क्या कहलाता है? तो क्या कहते हैं इसे? संवेग। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। तो किसी वस्तु के द्रव्यमान तथा वेग के गुणनफल को उस वस्तु का संवेग कहते हैं, अर्थात संवेग बराबर होता है द्रव्यमान गुणा वेग। फ्रेंड्स, ये एक सदिश राशि है और इसका एसआई मात्रक क्या होता है? किलोग्राम मीटर पर सेकेंड। इस चीज़ को भी आप ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन हमारा, एक वस्तु का द्रव्यमान पचासी किलोग्राम, वेग साठ मीटर पर सेकेंड इनवर्स है, वस्तु का संवेग ज्ञात करें। तो दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे, हमें कितना मिल जाएगा? इक्यावन सौ के जी मीटर पर सेकेंड इनवर्स। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एम बाई टू द्रव्यमान की कोई वस्तु जिसका वेग टू बी है का संवेग होगा, तो संवेग कितना होगा फ्रेंड्स? इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें कितना मिल जाएगा? M B. Option number B हमारा करेक्ट हो जाएगा। आप इसके सॉल्यूशन को भी देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, संवेग, संवेग बराबर क्या होता है? द्रव्यमान गुणा वेग। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, द्रव्यमान और वेग का गुणनफल क्या कहलाता है? तो क्या कहलाता है? संवेग। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। इसकी थ्योरी मैं डिस्कस कर चुका हूँ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 80 किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्तु वेग कितना है? 60 मीटर से मीटर सेकेंड इनवर्स वेग के साथ गतिमान है, वस्तु में उत्पन्न संवेग कितना होगा? फ्रेंड्स, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, छः अट्ठे अड़तालीस हो जाएगा, तो अड़तालीस अड़तालीस सौ किलोग्राम मीटर सेकेंड इनवर्स, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 50 किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्तु 6 मीटर सेकेंड इनवर्स के नियत वेग से गतिमान है, वस्तु के संवेग की गणना करें, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, हमें कितना मिल जाएगा? 300 kilogram metre second inverse. Option number B correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक गतिमान वस्तु का संवेग कुछ कारकों पर निर्भर करता है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सबसे उपयुक्त है? तो कौन सा कथन इसमें सही होगा? गतिमान वस्तु का संवेग उसके द्रव्यमान और वेग का वेग पर निर्भर करता है। तो ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। तो आप इसको देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक वस्तु का संवेग की गणना करें जिसका द्रव्यमान 50 किलोग्राम है और वेग कितना है? 6 मीटर सेकेंड इनवर्स है, तो संवेग कितना होगा? दोनों का मल्टीप्लाई कर देंगे, हमें कितना मिल जाएगा? 300 kilogram metre second inverse. Option number हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसी सिस्टम में जब दो अपरिचित पिंडों के बीच टक्कर होती है तब उसमें तब उसमें क्या होता है? गतिज ऊर्जा परिवर्तित हो जाती है परंतु संवेग संरक्षित रहता है। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन हमारा, वेग को यदि दोगुना कर दिया जाए तो फ्रेंड्स वेग को अगर दोगुना कर दिया जाएगा तो गतिज ऊर्जा 4 गुना बढ़ जाती है। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। तो किस तरह का संबंध होता है फ्रेंड्स? होता है हमारा ई बराबर P square upon two M. तो इस रिलेशन से आप फाइंड आउट कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा, निम्न में से किस समीकरण द्वारा संवेग की गणना की जाती है? तो संवेग बराबर होता है द्रव्यमान गुणा वेग। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, 20 मीटर सेकेंड इनवर्स के वेग से गति कर रहे 50 किलोग्राम द्रव्यमान है, द्रव्यमान वाले एक पिंड का संवेग क्या होगा? दोनों का मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ जाएगा? 1000 K G metre second inverse. Option number हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किसमें दिशा और परिमाण दोनों होता है? तो किसमें होता है? संवेग में। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। संवेग एक सदिश राशि है क्योंकि इसमें दिशा और परिमाण दोनों होता है। द्रव्यमान, दूरी, चाल एक अदिश राशि है, केवल इनमें परिमाण होता है। तो आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यदि किसी गतिमान पिंड की चाल दुगनी कर दी जाए तो तब क्या होगा? इसका संवेग दुगना हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन हमारा, एक टकराव में हमेशा की बचत हो जाती है, तो किसकी बचत हो जाती है? संवेग की। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, संवेग संरक्षण के सिद्धांत के अनुसार यदि कणों के किसी समूह या निकाय पर कोई बाह्य बल नहीं लग रहा हो तो इस निकाय का कुल संवेग नियत रहता है, अर्थात टक्कर के पहले और टक्कर के बाद संवेग क्या रहता है? बराबर रहता है। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन हमारा, रैखिक संवेग के बराबर होता है, किसके बराबर होता है? द्रव्यमान गुणा वेग के। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा इसमें। अगला क्वेश्चन हमारा, पिंड ए जिसका द्रव्यमान टू के जी, पिंड बी जिसका द्रव्यमान तीन के जी, एक दूसरे की ओर क्रमशः चार मीटर पे मीटर पर सेकेंड और दो मीटर पर सेकेंड वेग से बढ़ रहे हैं, एक दूसरे से टक्कर के समय प्रत्यय संघट्ट होगा, तो कैसा होगा? विपरीत दिशा में। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, संवेग संरक्षण के नियम से पिंड का संघट्ट के पूर्व संवेग तथा संघट्ट के बाद संवेग बराबर होता है, अतः एक दूसरे से टक्कर के समय प्रत्यय संघट्ट विपरीत दिशा में होता है। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किसी वस्तु का संवेग पर निर्भर करता है, तो किस पर निर्भर करता है? वस्तु के द्रव्यमान और वेग दोनों पर। तो ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, संवेग को किसके गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जाता है? तो किसके गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जाता है? द्रव्यमान और वेग के। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, 20 ग्राम द्रव्यमान वाली एक वस्तु का उसकी 10 जूल गतिज ऊर्जा का के साथ संवेग होगा। तो फ्रेंड्स, आपको एक फॉर्मूला लगाना है गतिज ऊर्जा वाला, तो क्या होता है? हाफ एम बी स्क्वायर। तो यहाँ से हमें बी की वैल्यू निकालना है, फिर उसके बाद संवेग की हम वैल्यू निकालेंगे, कितनी आ जाएगी? टू के जी। तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, टू के जी मीटर पर सेकेंड।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सबसे उचित विकल्प चुनिए संवेग में होता है। तो क्या होता है संवेग में? परिमाण और दिशा। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है, ये एक सदिश राशि है, यानी कि एक वेक्टर क्वांटिटी है। अगला क्वेश्चन हमारा, यदि संवेग P और वेग V दिया है, दिया हो तो द्रव्यमान m ज्ञात करने के लिए प्रयुक्त सूत्र होगा। तो कौन सा सूत्र होगा? P upon B। तो P बराबर क्या होता है? M B। यहाँ से आपको द्रव्यमान की वैल्यू निकालना होगी, तो क्या करेंगे? P upon B से। इस तरह से आप निकाल सकते हैं, जैसा कि आपको निकाल के भी दिखाया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, द्रव्यमान और वेग का गुणनफल क्या होता है? संवेग। आप देख सकते हैं यही क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, यदि वेग को दोगुना कर दिया जाए तो तब क्या होगा? संवेग दोगुना और गतिज ऊर्जा चार गुना बढ़ जाती है। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर इसमें हमारा ये करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ इसके सॉल्यूशन को आप देख भी सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दस ग्राम द्रव्यमान वाली एक वस्तु दो मीटर सेकंड मीटर सेकंड इनवर्स के वेग के साथ गतिमान है, वस्तु में निहित संवेग कितना होगा? दोनों का गुणा कर देंगे तो हमें कितना मिल जाएगा? बीस K G metre second inverse. Option number हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं संवेग संरक्षण का नियम यानी principle of conservation of momentum. तो हमारा पहला क्वेश्चन है, एक हल्के और एक भारी पिंड की गतिज ऊर्जा समान है, इनमें से किसका संवेग अधिक होगा? तो किसका होगा? भारी पिंड का। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। तो इसके सॉल्यूशन को आप देख सकते हैं। माना भारी पिंड का द्रव्यमान एम वन है और हल्के पिंड का द्रव्यमान एम टू है। तब आप रिलेशन को देखें, उसके बाद हम गतिज ऊर्जा से इसका की तुलना करते हैं, तब आप देखते हैं तो हमें संवेग किसका मिलेगा? पी वन का ज़्यादा और पी टू का कम। अगला क्वेश्चन है, किसी रॉकेट का उड़ान भरना द्वारा समझा जा सकता है। तो किसके द्वारा समझा जा सकता है? संवेग संरक्षण के नियम से। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। तो रॉकेट का उड़ना संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है। इस नियम के अनुसार यदि कणों को किसी समूह या निकाय पर बाह्य बल नहीं लग रहा है लग रहा हो तो उस निकाय का कुल संवेग नियत रहता है, अर्थात टक्कर से पहले और टक्कर के बाद संवेग क्या रहता है? बराबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस सिद्धांत के अनुसार कोई रॉकेट अंतरिक्ष में कार्य करता है? तो किस सिद्धांत के अनुसार? आप संवेग संरक्षण के सिद्धांत के अनुसार। ऑप्शन नंबर हमारा एक करेक्ट हो जाएगा। तो आपको इस फॉर्मूले को भी ध्यान रख सकते हैं, संवेग संघर्ष से पहले संवेग और संघर्ष के बाद संवेग। अगला क्वेश्चन है, एक शैल के विस्फोट के बाद कई टुकड़े अलग अलग दिशाओं में उड़ जाते हैं, इस स्थिति में क्या सुरक्षित रहता है? तो क्या सुरक्षित रहता है? संवेग। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है हमारा, दो किलोग्राम की एक पिस्तौल से 150 मीटर से मीटर सेकंड इनवर्स के वेग के साथ एक 30 ग्राम की एक गोली क्षैतिज रूप से चलाई गई है, पिस्तौल का प्रत्यक्ष वेग कितना है? तो इसे संवेग के नियम के अनुसार हम जब निकालते हैं तो आप इसके सॉल्यूशन को देख सकते हैं। तो हमारा कितना आ जाएगा फ्रेंड्स, हमारा आएगा दो पॉइंट माइनस दो पॉइंट पच्चीस metre second inverse. Option number हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। आप इसके सॉल्यूशन को देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जीरो पॉइंट जीरो एक किलोग्राम द्रव्यमान की एक बंदूक की गोली को पाँच किलोग्राम वजन की एक बंदूक से दागा जाता है। यदि गोली का प्रारंभिक की, की चाल ढाई सौ मीटर पर सेकंड है तो बंदूक बंदूक के प्रतिक्षेप या रिकॉइल की चाल कितनी होगी? तो इसे संवेग संरक्षण के नियम से फ्रेंड्स हम निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस जीरो पॉइंट पचास मीटर पर सेकेंड। तो ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक दो के जी की गेंद पाँच मीटर सेकेंड वेग पाँच मीटर सेकेंड इनवर्स के वेग से चलती है। किसी स्थिर गेंद चार किलोग्राम वाली गेंद से टकराती है। टक्कर के बाद दोनों गेंदों का वेग क्या होगा? फ्रेंड्स इसे हम संवेग संरक्षण के नियम के अनुसार जब हम इसे सॉल्व करते हैं, आप इसके सॉल्यूशन को देख सकते हैं। तो बी टू बराबर हमारा कितना आ जाएगा, तो फ्रेंड्स बी वन और बी टू दोनों ही निकालना है। तो बी वन हमारा आ जाएगा एक पॉइंट छः छः और बी टू आ जाएगा तीन पॉइंट तीन तीन। तो ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, तीन के जी की एक पिस्तौल से 150 मीटर सेकेंड इनवर्स वेग से 20 ग्राम की एक गोली क्षैतिज रूप से चल चलाई गई है। पिस्तौल का प्रतिघाती वेग कितना है? तो कितना होगा फ्रेंड्स, तो इसे भी हम संवेग संरक्षण के नियम से निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस एक metre second inverse. Option number B हमारा करेक्ट हो जाएगा। आप इसके सॉल्यूशन को देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, दस मीटर पर सेकंड से गतिमान एक दो हज़ार के जी का ट्रक ट्रैफिक लाइट पर खड़ी एक कार से टकराता है। टकराव के बाद दोनों एक साथ आठ मीटर पर सेकंड की गति से चलते हैं। कार का द्रव्यमान है तो कितना होगा फ्रेंड्स, इसे भी हम संवेग संरक्षण के नियम से करेंगे तो एम टू हमें निकालना है। एम टू हमारा कितना आ जाएगा, पाँच सौ के जी। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। आप इसके सोल्यूशन को देख सकते हैं। फ्रेंड्स आप इसका पीडीएफ टेलीग्राम चैनल से प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तीन के जी की पिस्तौल 150 मीटर सेकंड वेग के साथ 30 ग्राम की गोली क्षैतिज रूप से चलाई गई है। पिस्तौल का प्रतिघाती वेग कितना है? तो कितना होगा फ्रेंड्स, माइनस एक पॉइंट पाँच metre second inverse. Option number हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। आप इसके सॉल्यूशन को देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बारह ग्राम द्रव्यमान की एक गोली को एक राइफल से दागा जाता है। गोली उसके बैरल से होकर जाने में कुल जीरो पॉइंट जीरो छः छः सेकंड का समय लेती है और इसे 300 मीटर पर सेकंड के वेग से छोड़ती है। राइफल द्वारा गोली पर आरोपित बल क्या है?
तो फ्रेंड्स ऐसे क्वेश्चन कठिन क्वेश्चन मान सकते हैं और ऐसे क्वेश्चन आना मुश्किल भी है, हो सकता है एक आध शिफ्ट में आ जाए। तो आप इसका सॉल्यूशन देख सकते हैं, इस तरह से आप इसे सॉल्व करेंगे तो हमारा ऑप्शन नंबर इसमें डी करेक्ट हो जाएगा, 600 न्यूटन। नेक्स्ट हम देखते हैं दूरी विस्थापन यानी डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट से क्वेश्चन। तो हमारा पहला क्वेश्चन है वो भौतिक राशि जो कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकती। तो कौन नहीं हो सकता ऋणात्मक? दूरी। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स दूरी एक अदिश राशि है जो कभी ऋणात्मक नहीं हो सकती, जबकि बल, त्वरण, वेग सदिश राशि है जिसका मान धनात्मक, ऋणात्मक और शून्य तीनों हो सकता है। तो आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन हमारा, का उपयोग एक वस्तु की समग्र गति का वर्णन करने और किसी दिए गए समय पर इसकी प्रारंभिक स्थिति के संदर्भ में अंतिम स्थिति का पता लगाने के लिए किया जाता है। तो किसका किया जाता है? दूरी और विस्थापन का। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक सदिश राशि के परिमाण और दिशा दोनों होते हैं, जबकि अदिश राशि में केवल परिमाण होता है और दिशा नहीं होती। निम्न में से कौन एक सदिश राशि है? तो कौन सी सदिश राशि है? विस्थापन। कार्य, गति, ऊर्जा, ये क्या है? अदिश राशि। तो फ्रेंड्स जिन भौतिक राशि में परिमाण होता है परंतु दिशा नहीं होती उसे अदिश राशि कहा जाता है, जबकि इनमें जिनमें परिमाण दिशा दोनों होते हैं सदिश राशि कहलाती है। विस्थापन एक सदिश राशि है, जबकि कार्य, ऊर्जा, गति ये क्या है? अदिश राशियाँ। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वेग और समय का गुणनफल प्रदान करता है, तो क्या प्रदान करता है? विस्थापन। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यदि किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी शून्य है तो वस्तु का विस्थापन कितना होगा? तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा, शून्य। किसी वस्तु का विस्थापन वस्तु की अंतिम स्थिति तथा प्रारंभिक स्थिति के बीच की न्यूनतम दूरी होती है। चूँकि वस्तु द्वारा तय की गई दूरी शून्य है, इसलिए वस्तु की अंतिम स्थिति तथा प्रारंभिक स्थिति के बीच न्यूनतम दूरी भी शून्य होगी, अतः वस्तु का कुल विस्थापन कितना होगा? शून्य। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक वस्तु को ऊपर की ओर फेंका जाता है, ये एक हज़ार ये सौ मीटर की ऊंचाई तक जाती है और फिर फेंकने वाले के पास वापस आ जाती है, तो तब क्या होगा? वस्तु का वास्तविक विस्थापन शून्य है, क्योंकि जाकर वापस लौट आती है तो कितनी होगा विस्थापन? शून्य होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं जी, जब एक पर्यवेक्षक के सापेक्ष समय के साथ वस्तु की स्थिति लगातार बदलती जा रही है तो कहा जाता है कि वो गतिशील है। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स जब एक पर्यवेक्षक सापेक्ष समय के साथ वस्तु की स्थिति लगातार बदलती जा बदली जा बदलती जा रही है तो कहा जा सकता है कि वो वस्तु गतिशील है। उदाहरण के स्वरूप यदि हम नाव पर बैठकर किसी नदी को पार कर रहे हैं तब हम नाव के सापेक्ष विरामावस्था में हैं, क्योंकि नाव के सापेक्ष समय के साथ साथ हमारी स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। परंतु जब हम नदी के किनारे को देखते हैं तो हम कह सकते हैं कि हम गति की अवस्था में हैं, क्योंकि नदी के किनारे सापेक्ष समय के साथ हमारी स्थिति क्या हो रही है? बदलती जा रही है।
नेक्स्ट हम देखते हैं स्पीड वेलोसिटी यानी कि चाल और वेग से। तो एक चालक समान गति से ने से अपनी कार को चलाता है, साठ सेकंड में दो सौ अट्ठासी मीटर की दूरी तय करता है, तो गति ज्ञात करें। फ्रेंड्स ऐसे क्वेश्चन आपने मैथ में भी किए होंगे। तो कितना आ जाएगा आंसर? चार पॉइंट आठ मीटर पर सेकेंड। ऑप्शन नंबर हमारा ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। किरण नब्बे मीटर लंबे पूल में तै तैरती है, एक छोर से दूसरे छोर तक, फिर वहाँ से वापस आते वापस उसी सीधे पथ पर तैरकर दो बार तीन सौ साठ मीटर की दूरी तय करती है। किरण का औसत वेग ज्ञात करें। तो औसत वेग फ्रेंड्स इसमें हम निकालेंगे कितना आएगा? शून्य। चूंकि किरण जहाँ से चलती है वहाँ वापस आ रही है, अतः विस्थापन शून्य होगा, इसलिए औसत वेग भी कितना होगा? शून्य। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी वस्तु का त्वरण उसमें प्रति इकाई के समय में हुआ परिवर्तन है, तो क्या है? वेग। तो किसी वस्तु का त्वरण उसके वेग में प्रति इकाई समय में परिवर्तन को हम क्या कहते हैं? त्वरण, और उसमें वेग आ जाएगा। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी एक वेक्टर मात्रा है? तो यानी वेक्टर, तो वेक्टर सदिश राशि कौन सी है? वेग। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। तो वे राशियाँ जिनमें परिमाण के साथ साथ दिशा भी होती है सदिश राशियाँ कहलाती है, जैसे विस्थापन, वेग, त्वरण, बल, भार, आवेग, विद्युत संवेग आदि। अदिश राशियों की बात करते हैं, स्केलर क्वांटिटी वे राशियाँ जिनमें केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं होती है, तो वह अदिश राशियाँ कहलाती है, जैसे द्रव्यमान, दूरी, समय, चाल, दाब, कार्य, शक्ति, ताप, आयतन, विभव, ये सब क्या हैं? अदिश राशियाँ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फ्रेम के संदर्भ में जो समय का फंक्शन है, एक वस्तु की स्थिति में परिवर्तन की दर क्या है, उसे क्या कहा जाता है? तो उसे फ्रेंड्स क्या कहते हैं? वेग। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सदिश यानी कि वेक्टर राशि का उदाहरण क्या है? तो इनमें से वेक्टर राशि कौन सी है? वेग। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, समय के साथ किसी वस्तु का वेग दिखाने वाले ग्राफ को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है? वेग समय ग्राफ। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा हमारा। तो आप इसके ग्राफ को देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, औसत चाल औसत वेग वस्तु की गति दर्शाता है, तो क्या है? दिए गए अंतराल के दौरान। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। तो, तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। चाल, चाल की बात करते हैं, जब कोई वस्तु एकांक समय के अंतराल में जितनी दूरी तय करती है उस उसे वस्तु की चाल कहलाती है। तो चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। ऑप्शन नंबर इसमें फ्रेंड डी करेक्ट है हमारा। वेग की बात करते हैं तो ब, कोई वस्तु एकांक समय अंतराल में जितनी विस्थापित होती है उसे वस्तु का क्या कहते हैं? वेग कहते हैं, यानी कि वेलोसिटी कहते हैं। तो वेग बराबर होता है विस्थापन अपॉन समय अंतराल। चाल और वेग की परिभाषा से स्पष्ट है कि औसत चाल और औसत वेग दिए गए समय अंतराल के दौरान उस वस्तु की गति को दर्शाते हैं। तो आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक भीड़ भाड़ वाली सड़क पर एक बस की गति गति का उदाहरण है, तो किस गति का उदाहरण है? असमान गति का। ऑप्शन नंबर हमारा एक करेक्ट हो जाएगा। तो एक भीड़ भाड़ वाली सड़क पर चलती हुई बस असमान गति का उदाहरण है। असमान गति में वेग समय के साथ साथ परिवर्तित होता है, इसका मान विभिन्न समय बिंदुओं पर भिन्न भिन्न होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चाल, दूरी और समय का सही संबंध कौन सा है? तो आपको बताना है। एस बराबर D upon T. Option number B हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तात्कालिक वेग और औसत वेग तब बराबर होते हैं जब वस्तु क्या होती है, वस्तु में क्या होता है, त्वरण में शून्य त्वरण हो। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो तात्कालिक वेग और औसत वेग तब बराबर होते हैं जब वस्तु में शून्य त्वरण हो। किसी वस्तु के वेग परिवर्तन की दर को हम त्वरण कहते हैं। इसका मात्रक मीटर पर सेकंड की पावर, पावर की माइनस टू होता है और ये क्या है, सदिश राशि। अगला क्वेश्चन है हमारा, विस्थापन के परिवर्तन दर को क्या कहा जाता है? वेग। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स आप इसकी बीमा भी ध्यान रख सकते हैं, L T minus inverse, L T inverse पढ़ सकते हैं इसे, और ये एक सदिश राशि है। अगला क्वेश्चन हमारा, विस्थापन की परिवर्तन दर को कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? वेग। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यदि कोई वस्तु समान समय अंतराल में असमान दूरी तय करती है तो इसे में कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? असमान गति में कहा जाता है। ऑप्शन नंबर हमारा एक करेक्ट हो जाएगा। तो आप इसके ग्राफ को भी ध्यान रख सकते हैं, इस तरह का ग्राफ है, ग्राफ देखकर भी आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, विस्थापन के परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं? फ्रेंड्स क्या कहते हैं? वेग। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। किसी वस्तु के विस्थापन की दर को एक या एक निश्चित दिशा में प्रति सेकंड वस्तु द्वारा तय किए गए विस्थापन को वेग कहते हैं। वेग एक क्या है? सदिश राशि है। इसका ऐसा ही मात्रा क्या है? मीटर पर सेकंड। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन हमारा, किसी निर्दिष्ट दिशा में किसी वस्तु की गति को कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? वेग। Friends option number C correct हो जाएगा। जब कोई वस्तु इकाई समय में किसी निश्चित दिशा में जितनी दूरी तय करती है उसे उस वस्तु का वेग कहते हैं। वेग एक सदिश राशि है जिसका मात्रक मीटर पर सेकेंड है। वेग धनात्मक, ऋणात्मक और शून्य हो सकता है। ये चीज़ भी आप ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन हमारा, निम्न में से कौन सी मात्रा चाल के साथ इसकी गति निर्दिष्ट करती है? तो कौन करता है? वेग। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक निश्चित दिशा में बढ़ रही वस्तु की गति को वैज्ञानिक शब्दावली में किस पद के रूप में जाना जाता है? तो किस पद के रूप में जाना जाता है? वेग के। ऑप्शन नंबर हमारा एक करेक्ट हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स, ये थे Physics के most important question. I hope आपने इसकी प्रैक्टिस अच्छे से की है, अच्छे से की है तो उम्मीद करता हूँ आपको आने वाले एग्ज़ाम में हेल्प मिलेगी। फ्रेंड्स, आपके एग्ज़ाम जिनके जल्दी होने वाले हैं तो वो पिछली वीडियो को रिवाइज़ कर लें और तो उनमें इतने ही क्वेश्चन से संतोष रहना पड़ेगा, बाकी आप कहीं और से प्रैक्टिस कर सकते हैं। लेकिन जिन लोगों का एग्ज़ाम बाद में है तो उन लोगों के लिए डबल बेनिफिट है, उन्हें मैं पूरी बुक सॉल्व कराऊंगा। तो आप इस चैनल पर जुड़े रहें। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में अपने नए प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।